नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। मार्च का पहला दिन 1 मार्च 2023 के डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस और एडिटोरियल एनालिसिस में आपका स्वागत है। ज़्यादातर एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से न्यूज़ आपको काम आएगी। काफ़ी सारी हेडलाइंस हैं आज। क्वार्टर थ्री का जीडीपी डाटा ग्रोथ रेट क्या है 2022-23 फाइनेंशियल ईयर में? पहला क्वार्टर है अप्रैल मई जून, दूसरा क्वार्टर जुलाई अगस्त सितंबर, तीसरा क्वार्टर अक्टूबर नवंबर दिसंबर। अब अक्टूबर नवंबर दिसंबर में जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो 4.4% है, सेकेंड क्वार्टर से कम है। तो क्या यहाँ पे आप कह लो इकोनॉमिक एनालिसिस दी जा रही है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट, फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग होने वाली है जी ट्वेंटी हेड के अंदर इंडिया में, तो इस कंटेक्स्ट में नेगोशिएशन शुरू हो चुके हैं शेरपास के, इसके बारे में बात करेंगे। फिर ओवरऑल रिसेंटली विनीत सर ने इस टॉपिक को कवर भी किया था। सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नर से और चीफ मिनिस्टर से दोनों से बोला है कि थोड़ी मैच्योर स्टेट्समैनशिप दिखाइए, आपकी इंटरनल लड़ाई और पॉलिटिकल स्क्वैबल्स के चलते राज्य के लोग सफर नहीं करने चाहिए। तो ये क्या न्यूज़ है, इसको समझेंगे। चाइना अपना फॉरेन मिनिस्टर इंडिया में भेजेगा जी ट्वेंटी मीटिंग के लिए। आप कह सकते हो कि पिछले एक साल में सबसे हाई प्रोफाइल विजिट होगी ये, क्योंकि इंडिया और चाइना के बीच में हाई प्रोफाइल विजिट्स थोड़ी धीमी पड़ गई हैं ये बॉर्डर इशू के बाद। फिर इंडिया और ऑस्ट्रेलिया एग्रीमेंट साइन करेगा और म्यूचुअल रिकॉग्निशन ऑफ क्वालिफिकेशंस ये क्या है इसको देखेंगे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के अगेंस्ट जो भी कंप्लेन वगैरह फाइल होती हैं उसके रिस्पेक्ट में ग्रीवेंस एपलेट कमेटी बनाई गई है। ये ग्रीवेंस एपलेट कमेटी का क्या रोल है, किस प्रकार से ये काम करेगी, कितनी बनी है, इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे। इसरो इंडिया के मून मिशन को आगे ले जाने के लिए की सक्सेसफुल टेस्ट किया है यहाँ पे, ये क्या है इसको समझने की कोशिश करेंगे। क्रायोजेनिक इंजन का टेस्ट है। और आईएफ, दो आईएफ फाइटर्स जो आपस में टकरा गए थे, एक सुखोई 30 और एक मिराज 2000, तो ये मिड एयर कॉलिजन क्यों हुआ था, इसमें इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट हो चुकी है, हालांकि अभी पब्लिक नहीं हुई है, इसके बारे में बात करेंगे। एडिटोरियल में अडॉप्ट हेरिटेज स्कीम से रिलेटेड एक एडिटोरियल है, इंडिया की डेमोक्रेसी से रिलेटेड एडिटोरियल है। क्लाइमेट चेंज के रिस्पेक्ट में क्या एडवाइजरी एडवाइस देगा इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, इसके बारे में बात करेंगे। विंडसर फ्रेमवर्क साइन हुआ है यूके और ईयू के बीच में नॉर्दर्न आयरलैंड के ट्रेड रूल से रिलेटेड, इसके बारे में बात करेंगे। और रिलीजियस पोलराइजेशन से रिलेटेड एक आर्टिकल है। तो कुल मिला के पांच एडिटोरियल आर्टिकल्स मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपसे जुड़ने की कोशिश करता हूँ, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे लेक्चर की PDF और नोटिफिकेशन दोनों आपको मिल जाएगी। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करें दोस्तों, चैनल के रिकमेंडेशन को यूट्यूब के एल्गोरिदम में बढ़ाने के लिए। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, एट सी। एट सी मतलब कंफ्यूज्ड हो आप, आपको क्या करना है, आप डिसीजन नहीं ले पा रहे हो। तो सेंटेंस में यूजेस देखिए किस प्रकार से दे रखा है। I was at sea while choosing a lehenga for my sister's wedding at Manish Malhotra store. मतलब कहीं बाहर गए खरीदने के लिए, अब लहंगों की बहुत सारी वैरायटी नजर आ रही है, तो कंफ्यूज्ड हैं कि भाई कौन सा खरीदें, बहुत सारे अच्छे लग रहे हैं। ये अक्सर कर होता है, आप टी शर्ट्स खरीदने जाते हो या फिर अपने लिए शर्ट खरीदने जाते हो तो कंफ्यूज हो जाते हो कि यार सब अच्छी लग रही हैं, ठीक है ना, ये वाली पैंट खरीदूं या ये वाली शर्ट खरीदूं।
अब सुपर रिच तो है नहीं कि जो मन आया वो खरीद लिया, पैसे अनलिमिटेड हैं, लिमिटेड हैं तो एक ही चीज खरीद सकते हैं, तो कंफ्यूज है, तो एट सी मतलब कंफ्यूज। चलिए पहली news GS paper three, Indian economy quarter three GDP growth slows to 4.4 percent, past data upgraded. Data release किया गया है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के द्वारा। इनके अकॉर्डिंग जो सेकेंड क्वार्टर है 2022-23 का, सेकेंड क्वार्टर मतलब जुलाई अगस्त सितंबर, इसमें जो ग्रोथ थी जीडीपी की वो थी 6.3 परसेंट। और जो थर्ड क्वार्टर है 2022-23 का, अक्टूबर नवंबर दिसंबर 2022, इसमें जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो 4.4 परसेंट है। मतलब सेकंड क्वार्टर के कंपैरिजन में थर्ड क्वार्टर की जीडीपी ग्रोथ रेट कम है। लेकिन उसके बावजूद भी नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस बोल रहा है कि पूरे साल की इकोनॉमिक जीडीपी ग्रोथ रेट सात परसेंट तो रहेगी ही रहेगी। अगर आप देखो तो 2021-22 की जीडीपी ग्रोथ रेट पहले जो 8.7 परसेंट बताई गई थी उसको एस्टिमेट किया जा रहा है यहां पे 9.1 परसेंट। और वहीं पे कोविड हिट ईयर की बात करो तो पहले तो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने बोला था कि कोविड 19 2020-21 में हमारी इकोनॉमी को 7.3 परसेंट से नीचे गिरा गया, लेकिन अब second revised estimate 7.3 percent first provisional estimate था, सेकंड रिवाइज्ड एस्टिमेट के हिसाब से पता चल रहा है कि कोविड 19 ने 2020-21 में हमारी इकोनॉमी को 5.7 परसेंट निगेटिव में लेके गया था। इसके साथ साथ ग्रॉस वैल्यू एडेड का डाटा बताया जा रहा है। तो भाई थर्ड क्वार्टर 2022-23 में अक्टूबर नवंबर दिसंबर में जो ग्रॉस वैल्यू एडेड है वो है भाई 4.6 परसेंट, क्वार्टर टू में था ये 5.5 परसेंट। और मैन्युफैक्चरिंग में ग्रॉस वैल्यू एडेड आपका सेकेंड क्वार्टर में भी घटा है, थर्ड क्वार्टर में भी घटा है, सेकेंड क्वार्टर में घटा है 3.6 परसेंट, थर्ड क्वार्टर में बढ़ा घटा है 1.1 परसेंट। अब ऑब्वियसली बात है आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि सर ये ग्रॉस वैल्यू एडेड क्या होता है। तो समझिए, ओवरऑल मान लीजिए कोई एक कंपनी कार बना के बेच रही है, टाटा कार बना के बेच रहा है। अब कार को बनाने में टायर की कॉस्ट लगी होगी, उसके स्टील की कॉस्ट लगी होगी, उसकी प्रोसेसिंग का चार्ज लगा होगा, फाइनली कार बनी होगी। तो कई बार क्या होता है कि जीडीपी के अंदर ना आप फाइनल कार की भी कॉस्ट जोड़ लेते हो, उसके इनपुट्स की भी कॉस्ट जोड़ लेते हो। ग्रॉस वैल्यू एडेड का मतलब यह है कि फाइनल प्रोडक्ट की वैल्यू को आपने जोड़ा, उसमें से जो इंटरमीडिएट कंजम्पशन में प्रोडक्ट्स की जो वैल्यू थी ना, इसको माइनस कर दिया। तो कार में जब फाइनल कार के दाम को आपने जोड़ लिया तो उसके टायर, स्टील, स्टेयरिंग सबका दाम जोड़ लिया, तो अलग से टायर, स्टील, स्टेयरिंग का जो दाम है उसको आप माइनस कर दो। तो कोई भी एक इंडिविजुअल प्रोड्यूसर इंडस्ट्री सेक्टर अपने फाइनल प्रोडक्ट की वैल्यू को कैलकुलेट कर रहा है, इंटरमीडिएट कंजम्पशन की वैल्यू को हटा दे रहा है, इनपुट्स और रॉ मटेरियल्स की कॉस्ट को डिडक्ट कर दे रहा है, तब जाके फाइनली जो वैल्यू आपने एक्चुअली इकोनॉमी में प्रोड्यूस की उसको आप बोलते हो ग्रॉस वैल्यू एडेड। अब क्वेश्चन उठता है कि ग्रॉस वैल्यू एडेड को आप जीडीपी से कैसे कंपेयर करोगे?
तो देखिए कभी-कभी ग्रॉस वैल्यू एडेड को जीडीपी से बेटर इंडिकेटर माना जाता है। क्यों? क्योंकि जीडीपी के साथ-साथ एक बहुत बड़ा इकोनॉमिक कंट्रीब्यूशन होता है सब्सिडीज का। सरकार बहुत सी सब्सिडीज देती है, food subsidy, fertiliser subsidy, electricity subsidy, तो हर प्रकार की सब्सिडी भी कहीं ना कहीं इकोनॉमी को पुश देती है, कहीं ना कहीं प्रोडक्टिव इन्वेस्टमेंट करती है। तो जीडीपी वाला फैक्टर तो आएगा ही ग्रॉस वैल्यू एडेड में, इसमें सब्सिडी ऑन प्रोडक्ट वाला फैक्टर भी आएगा, लेकिन टैक्सेस नहीं जोड़े जाएंगे ग्रॉस वैल्यू एडेड में। तो GDP plus subsidies minus taxes is gross value added. और डिटेल में इस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट के बारे में जानना चाहते हैं तो रमेश सिंह की मेरी सीरीज देखिए जाके, रमेश सिंह मेरा नाम, Harshit Dwivedi के साथ सर्च मारिए, आपको सीरीज मिल जाएगी। उसके साथ साथ chief economic adviser V Anantha Nageswaran का क्या बोलना है, उनका बोलना है कि आपको 4.4% जीडीपी ग्रोथ रेट थोड़ी कम नजर आ रही होगी, लेकिन उसके एक वजह यह भी है कि पहले के सालों के जो बेस इफेक्ट है ना वो चेंज हुए हैं। जैसे कि 2020-21 के पैंडेमिक ईयर में जितना हमने एस्टिमेट किया था कि इकोनॉमी गिरेगी, उतनी इकोनॉमी एक्चुअली में गिरी नहीं है। तो इसी कंटेक्स्ट में 4.4 जीडीपी ग्रोथ रेट भले आपको थोड़ी कम नजर आ रही होगी, बट पहले का बेस बढ़ा है, इसलिए जीडीपी ग्रोथ रेट थोड़ी कम दिखती आपको नजर आ रही है। बट इससे कहीं से भी ये रिड्यूस नहीं होता कि हम अपनी एक्चुअल एस्टिमेटेड 7% जीडीपी ग्रोथ रेट को अचीव नहीं कर पाएंगे। फिर आ जाते हैं भाई अगली न्यूज पे, GS paper 2, judiciary centre state relation show mature statesmanship, Supreme Court tells governor chief minister. भैया अभी रिसेंटली विनीत सागर सर ने वीडियो बनाई थी और ओवरऑल बताया था कि पंजाब में स्टेट का बजट सेशन होने के लिए जो पंजाब के ओवरऑल गवर्नर है बनवारी लाल पुरोहित, उन्होंने बोला कि मैं सेशन बुलाने से पहले लीगल एडवाइस लूंगा। एक्चुअली में हुआ क्या, एक वॉर ऑफ वर्ड शुरू हो गया पंजाब के चीफ मिनिस्टर भगवंत मान और पंजाब के गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित के बीच में। अब ये वॉर ऑफ द वर्ड था क्या? तो देखिए भगवंत मान साहब ने डिसीजन लिया कि पंजाब के राज्य की सरकार में काम करने वाले कुछ स्कूल के प्रिंसिपलों को सिंगापुर भेजा जाएगा ट्रेनिंग के लिए। इस डिसीजन को बनवारी लाल पुरोहित जी गवर्नर साहब जो हैं उन्होंने क्वेश्चन कर दिया। कुछ ऐसा ही दिल्ली में भी हुआ था। दिल्ली के भी चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल जी ने कुछ टीचर्स को ट्रेनिंग के लिए फॉरेन भेजने की बात की थी, बट ओवरऑल दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर ने इस डिसीजन को कंटेस्ट किया था। कुछ ऐसा पंजाब में हुआ। तो कहीं ना कहीं जब भगवंत मान जी के प्रिंसिपल को सिंगापुर ट्रेनिंग भेजने वाले डिसीजन को बनवारी लाल पुरोहित जी ने क्वेश्चन किया, तो मिस्टर मान ने ट्विटर पे लिखा कि मैं गवर्नर को आंसरेबल नहीं हूं, मैं केवल 3 करोड़ पंजाबी को आंसरेबल हूं। किसी गवर्नर जिसको सरकार मतलब केंद्र की सरकार द्वारा अपॉइंट किया है उसको आंसरेबल नहीं। और यहां पे बनवारी लाल पुरोहित जी जो कि गवर्नर है उनके क्वालिफिकेशंस को भी क्वेश्चन किया भगवंत मान साहब ने। तो भगवंत मान साहब ने एक्विजिशन ट्रेड किए बनवारी लाल पुरोहित के ऊपर। तो गवर्नर ने भी भगवंत मान को बोला कि ये पॉलिटिकल इमेच्योर हैं, डेरोगेटरी स्टेटमेंट्स देते हैं, इनका कंडक्ट अनकॉन्स्टिट्यूशनल है।
वगैरह वगैरह। तो एक वॉर और वर्ड शुरू हो गया। और टेक्निकली भाई देखिए, अगर भगवंत मान साहब को टीचर्स भेजने तो गवर्नर साहब का तो अप्रूवल लगेगा ही, चूंकि वो नॉमिनल हेड है। अब इसके बाद देखिए तो कंट्रोवर्सी तब और बढ़ी जब राज्य के बजट सेशन को बुलाने के लिए state cabinet, Punjab state cabinet के मेंबर्स जब गवर्नर के पास बोल गए और बोले कि भाई आप बजट सेशन को कन्वीन करो, तो अब टेक्निकली बनवारी लाल पुरोहित साहब गवर्नर हैं, उनको स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का बजट सेशन तो बुलाना ही पड़ेगा। लेकिन पुरोहित साहब ने यहां पे बोल दिया कि मैं पहले लीगल एडवाइस लूंगा। अब यहां पे प्रॉब्लम हो गई पंजाब की सरकार को। अरे भाई, किसी भी पर्टिकुलर सरकार को सरकार चलाने के लिए पैसा चाहिए, बिना पैसे के कुछ नहीं होता, ये आप सबको पता है। तो इस कंटेक्स्ट में भगवंत मान साहब सीधे पहुंचे सुप्रीम कोर्ट और पंजाब गवर्नमेंट के बिहाफ पे जो एडवोकेट है एम सिंघवी साहब, उन्होंने बोला कि भाई अगर यहां पे ओवरऑल ये बजट सेशन नहीं कन्वीन किया गया तो हम बिल नहीं पास कर पाएंगे, बजट नहीं पास कर पाएंगे। अभी बजट नहीं पास कर पाएंगे, अप्रोप्रिएशन बिल नहीं पास कर पाएंगे, तो पंजाब की सरकार के पास एक ढेला नहीं बचेगा खर्च करने के लिए। तो इस बात को लेके कौन पहुंच गया? भगवंत मान साहब की सरकार पहुंच गई कहां पे? आपका सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग हुई 28 फरवरी 2023 को और सुप्रीम कोर्ट ने यहां पे झाड़ लगाई ओवरऑल पंजाब की सरकार को भी, भगवंत मान जी को भी और बनवारी लाल पुरोहित जी को भी। उन्होंने बोला कि भाई देखो ठीक है, आप लोग पॉलिटिकली लड़ रहे हो, समझ में आता है, बट आपको मैच्योर स्टेट्समैनशिप दिखानी है। आप इस हद तक नहीं लड़ सकते कि कौन सबसे ज्यादा गिरा हुआ है, रेस टू बॉटम यहां पे नहीं हो सकती। ये बोला यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने। गवर्नर ने यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने एक्सेप्ट कर लिया कि अरे भैया 3 मार्च को सर बजट सेशन होगा ही होगा। लेकिन chief justice of India D Y Chandrachud साहब और पी एस नरसिम्हा राव साहब वो बोल रहे हैं कि भाई देखो आपके बीच में जो वॉर ऑफ वर्ड है वो रैंकर से भरा हुआ है, बिटरफुलनेस, रिजेंटफुलनेस से भरा हुआ है। आप दोनों एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगा रहे हो और इस हद तक इल्जाम लगा रहे हो कि कॉन्स्टिट्यूशनल वैल्यूज को तो आपने ओवरऑल कॉम्प्रोमाइज कर ही दिया है, साथ साथ लोगों के हित को भी आप कॉम्प्रोमाइज कर रहे हो। Freedom of speech and expression important है, आप एक दूसरे के ऊपर इल्जाम लगा सकते हो, एक दूसरे की खामियों को पॉइंट आउट कर सकते हो, बट इस हद तक आप अपने पॉलिटिकल डिफरेंसेस को नहीं बढ़ा सकते जिससे लोगों का अहित होने लगे। ये यहां पे बोल रही है सुप्रीम कोर्ट। देखिए चीफ जस्टिस चंद्रचूड़ साहब ने क्या बोला, किससे? भगवंत मान जी की सरकार से। When the governor ask you for information on issues regarding the administration of the state, you are duty bound to answer him. मतलब अगर गवर्नर तुमसे पूछ रहा है कि इस पर्टिकुलर एडमिनिस्ट्रेशन के मुद्दे में क्या हुआ तो तुमको बताना ही पड़ेगा। चीफ मिनिस्टर की कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है कि वो गवर्नेंस और लेजिस्लेशन के रिस्पेक्ट में सारे डिसीजंस के बारे में, सारे एडमिनिस्ट्रेटिव रिकॉर्ड्स को गवर्नर के सामने रखे। ठीक है ना भाई। At the same point of time जब गवर्नर से बोला गया कि आप बजट सेशन को कॉल करो तो गवर्नर को बजट सेशन को कॉल करना ही है, वो उसकी कॉन्स्टिट्यूशनल ड्यूटी है, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि चीफ मिनिस्टर कितनी भी बकवास कर रहा हो। मतलब बनवारी लाल पुरोहित जी को अगर भगवंत मान साहब ने कुछ भी गलत बोल दिया है तो इसका मतलब ये नहीं है कि बनवारी लाल पुरोहित जी बजट सेशन को बुलाने से पहले लीगल एडवाइस लेने पर लगेंगे। बजट सेशन बुलाना बनवारी लाल पुरोहित यानी कि गवर्नर की कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है और वो उनकी पूरी करनी है। पॉलिटिकल ब्लेम गेमिंग में आप लीगल एडवाइस के नाम पे बजट सेशन को रोक नहीं सकते। तो दोनों ही पार्टीज को सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे झाड़ लगाई है और बोला है ठीक है पॉलिटिकली लड़ रहे हो, गुत्थम गुत्था हो रहे हो, हो जाओ, बट इसका मतलब ये नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट चले जाएंगे, लोगों की विल के अगेंस्ट चले जाएंगे। यहाँ पे आर्टिकल 174 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जहां पे स्टेट लेजिस्लेचर के सेशंस का प्रोरोगेशन रेजोल्यूशन की बात होती है, और आर्टिकल 163 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन जहां पे लिखा हुआ council of ministers to aid and advise the governor in state. तो ये दो आर्टिकल्स यहाँ पे रेलेवेंट हो जाते हैं। तो रेलेवेंट आर्टिकल्स का स्क्रीनशॉट शेयर कर लिया है, पीपीटी आपको अवेलेबल हो जाएगी, वहां पे आप रेफर कर सकते हो। Next news, GS paper 2 bilateral relation, China sending foreign minister to India for G twenty meeting, first high profile visit in a year. तो चाइना ने अनाउंस किया कि इनके foreign minister Qin Gang India आएंगे इस हफ्ते की जी ट्वेंटी मीटिंग के लिए, और पिछले एक साल में इंडिया चाइना में आप कह लो ये हाईएस्ट लेवल विजिट होगी। मिस्टर किन को इनवाइट किया है एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जयशंकर साहब ने, और ऐसा कुछ नहीं कि इंडिया को बहुत दिल बदल गया चाइना की तरफ इसलिए इन्वाइट कर लिया। देखिए जी ट्वेंटी का प्रेसिडेंट है इंडिया, तो जितने भी जी ट्वेंटी के मेंबर्स हैं उनकी फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हो रही है, तो ऑब्वियस बात है चाइना भी जी ट्वेंटी का मेंबर है तो उसके फॉरेन मिनिस्टर को भी यहाँ पे बुलाना पड़ेगा। चाइना के फॉरेन मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन माओ निंग क्या बोल रहे हैं? In a world fraught with uncertainties and struggling to reboot the economy, countries have much to do to overcome the challenges to deliver on the 2030 agenda for sustainable development, foreign ministry. मतलब ये बोल रहे हैं कि ठीक है भाई, दुनिया में बड़ी सारी परेशानियां हैं, इन परेशानियों को पूरा करने के लिए इंगेजमेंट की ज़रूरत है, तो हम इंगेज करने के लिए तैयार हैं। फिर ये बोल रहे हैं कि जी ट्वेंटी प्रीमियर फोरम है इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन का, जी ट्वेंटी ज़रूरी है कि ग्लोबल इकोनॉमी डेवलपमेंट पे फोकस करे, तो चाइना हर पार्टी के साथ मिलके multilateralism, food, energy security, development corporation के लिए काम करेगा। तो ये जो मिस्टर किन की विजिट है जी ट्वेंटी मीट में, ये पहली हाई लेवल विजिट है from China to India since March 2022। अगर आप देखो तो पिछले हफ्ते ही एक टॉप इंडियन ऑफिशियल चाइना में भी गए थे 3 साल से ज़्यादा के बाद, और वो गए थे working mechanism for consultation and coordination on India China border affairs WMCC की 26वीं मीटिंग के लिए। ठीक है, बायलेटरल एक्सचेंजेस इंडिया और चाइना के बीच में 2020 के बाद एकदम कम से हो गए हैं। रीजन बीइंग चाइना ने ट्रूप्स को मोबिलाइज किया लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर अप्रैल 2020 में, इंक्रोचमेंट किया और उसके चलते रिश्ते यहाँ पे बिगड़ गए, वो सब आपको देखो पता ही है। दोनों साइड्स इन्वॉल्व हैं, जो दो बचे हुए फ्रिक्शन एरिया है वहां पे ओवरऑल नॉर्मेल्सी को लाने की कोशिश की जा रही है। अब कब तक नॉर्मेल्सी लाई जाएगी आगे आने वाले समय में पता चलेगा। Next GS paper two G twenty. New Delhi welcomes foreign minister for G twenty meeting amid negotiations over agenda. तो भैया जी ट्वेंटी फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग से पहले जो जी ट्वेंटी साउथ शेरपा हैं वो एक्टिव हो गए हैं। देखिए इंडिया के साउथ शेरपा हैं अभय ठाकुर और इनके कुछ और काउंटर पार्ट्स हैं। उसी प्रकार से जी ट्वेंटी के बाकी कंट्रीज के भी शेरपा इंडिया के अंदर पहुंच चुके हैं। अब ये साउथ शेरपा का मतलब क्या होता है? अंडर शेरपा। शेरपा होता क्या है? तो देखिए नेपाल के अंदर जो लोग हिमालय वगैरह चढ़ते हैं उनके साथ शेरपा डिप्लॉय किए जाते हैं, वो होते हैं पॉटर। क्या होता है कि जब आप किसी टफ टेरेन में चढ़ रहे हो तो, तो आप अपना पूरा का पूरा सामान अपने साथ लेके नहीं चढ़ सकते हो, बहुत ताकत लगती है उसके लिए। तो आप कुछ लोगों को हायर कर लेते हो जिसको आप बोलते हो पॉटर। वो पॉटर आपके बिहाफ पे आपका वजन लेके ऊपर चढ़ेंगे। मतलब एक जो मुश्किल कठिन काम होता है आपका चढ़ाई में, वो ये पॉटर पूरा करते हैं जिनको आप बोलते हो शेरपा। उसी प्रकार से जी एट और जी ट्वेंटी टाइप की समिट में बहुत सारा हेफ्टी वर्कलोड होता है, बहुत से निगोशिएशंस होते हैं, ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन को सही करना होता है। ये सब कौन करते हैं? ये सब शेरपा करते हैं। तो ये वो सीनियर ऑफिशियल्स होते हैं जो एक्चुअल मिनिस्टर की मीटिंग से पहले कागजी काम को कंप्लीट करते हैं। इनको आप बोलते हो साउथ शेरपा या शेरपा। और आपको मैं बता दूं, कल की डेट में अगर आप आईएएस बनते हो तो उस केस में आप भी शेरपा अपॉइंट किए जाओगे। तो इस समय पे बहुत सारे आईएएस ऑफिसर्स को शेरपा या फिर शेरपा को असिस्ट करने के लिए जी ट्वेंटी समिट के लिए ऑफिशियली नॉमिनेट किया गया होगा। इनफैक्ट हर साल नॉमिनेट किया जाता है, हर साल की तादाद पे बहुत सारे आईएएस ऑफिसर जिन्होंने अपने डिपार्टमेंट में अच्छा काम किया है उनकी फॉरेन विजिट्स लगती है overall on behalf of the government of India to work as Sherpa. और एक्चुअली में सारा काम ये शेरपाज ही करते हैं। फॉरेन मिनिस्टर्स बस एंड टाइम पे आएंगे और शेरपास के करे हुए निगोशिएशंस पे बैठ के ओवरऑल एनालाइज करेंगे और फाइनल डिस्कशन करेंगे, फाइनल डिसीजन लेंगे। तो ये जो फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग होगी इसमें दो सेशन होंगे। पहला सेशन फोकस करेगा themes for strengthening multilateralism and need for reforms, food and energy security and development cooperation, और दूसरा फोकस करेगा counter terrorism, new and emerging threats, global skill mapping, talent pool, humanitarian assistance और डिजास्टर रिलीफ के ऊपर। ठीक है, ये जो ऑफिशियल्स हैं और डिप्लोमेट्स हैं, इन्होंने बोला है कि जो ज्वाइंट स्टेटमेंट आना है, देखिए बेसिकली क्या है ना, ये नेगोशिएशंस एक्चुअली एक ज्वाइंट कम्युनिक के लिए हो रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले देखिए तो finance minister, central bank governors की मीटिंग हुई और उसका कोई ज्वाइंट कम्युनिक रिलीज नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि ये रशिया यूक्रेन वॉर को लेकर डीप डिवीजन्स थे। रशिया चाइना अलग बकवास कर रहे हैं और जी सेवन कंट्रीज अलग बकवास कर रही हैं और इंडिया की यहाँ पे मट्टी पलित हो रही है, इंडिया की यहाँ पे जो इमेज है वो कॉम्प्रोमाइज हो रही है। अब इसी बीच में फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग का कोई ज्वाइंट कम्युनिटी आ पाएगा, इस बात को लेके भी यहां पे डाउट उठ रहा है। ठीक है, तो let's see क्या होता है क्या नहीं होता। शेरपा पूरी तरीके से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स का यह बोलना है कि जॉइंट कम्युनिक फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग का आ पाना भी अपने आप में बहुत मुश्किल होगा।
फिर अगर देखो तो पिछले साल जब इंडोनेशिया में फॉरेन मिनिस्टर मीटिंग से पहले का जो प्री डिनर था उसको बॉयकॉट कर दिया था जी सेवन कंट्रीज में, इस बार इंडिया बोल रहा है कि ये बॉयकॉट हम नहीं होने देंगे, जी सेवन कंट्रीज इस पर्टिकुलर डिनर में पार्टिसिपेट करेंगी। तो ये जो इवेंट्स होते हैं ना कि डिनर को बॉयकॉट कर दिया, ये कहीं ना कहीं आप अपना ऑफिशियल स्टांस पोर्ट्रे करने को कोशिश करते हो किसी पर्टिकुलर मैटर पे। और कहीं ना कहीं देखिए तो Russia Ukraine war is a very dominant theme, और इस डोमिनेंट थीम को लेकर दुनिया के दो बड़े हिस्से आपस में एक दूसरे के साथ बटे हुए हैं। इनफैक्ट रशिया तो यहाँ पे ओपनली वेस्टर्न प्रोपोगंडा को काउंटर करने की बात बोल रहा है। रशिया बोल रहा है कि ये वेस्टर्न कंट्रीज दिखा रही हैं कि हम ही सारा गड़बड़ काम कर रहे हैं, जबकि हम आपको बताते हैं कि नॉर्ड स्ट्रीम गैस पाइपलाइन जो कि यूरोप और रशिया के बीच में दौड़ती थी उसको बॉम्ब करके इन वेस्टर्न कंट्रीज ने तबाह कर दिया। तो ओवरऑल दहशतगर्दी, वायलेंस और इलीगल एक्टिविटीज सिर्फ रशिया के मत्थे नहीं मर सकती वेस्टर्न कंट्रीज, ये वेस्टर्न कंट्रीज भी उतनी ही रिस्पॉन्सिबल हैं। तो ये सब बातें यहाँ पे बोली जा रही हैं। फिर जो मिड एयर कॉलिजन हुआ है दो आईएएफ फाइटर्स के बीच में, एक तरफ था सुखोई थर्टी एमकेआई और दूसरी तरफ था मिराज 2000। तो ये जो मिड एयर कॉलिजन हुआ था और ये क्लोज कॉम्बैट में था। देखिए अभी रिसेंटली टॉप गन मैवरिक 2 करके एक मूवी आई थी टॉम क्रूज की, तो उसमें आपने देखा होगा कि टॉम क्रूज ओवरऑल जो एसोसिएट पायलट्स हैं उनको सिखा रहा होता है, उन जूनियर पायलट्स को ट्रेनिंग दे रहा होता है क्लोज कॉम्बैट आप कह लो ऑपरेशंस की। तो उसी प्रकार से अगर आप देखो तो इंडिया का एक tactics and air combat development establishment है, ये यूएस नेवी के टॉप गन एकेडमी जैसा है। यहाँ पे भी हमारे फाइटर पायलट्स को जो क्लोज कॉम्बैट है उसकी ट्रेनिंग वगैरह दी जाती है। और जो ग्वालियर एयरबेस है वहां पे है ये प्रीमियर ट्रेनिंग एस्टैब्लिशमेंट, वहां पे आईएएफ का, इंडियन एयरफोर्स का मिराज 2000 की फ्लीट भी डिप्लॉयड है। अब ओवरऑल 28 जनवरी की सुबह को इसी ग्वालियर एयरबेस से तीन फाइटर जेट्स उड़े, जिसमें से अगर आप देखो तो दो एयरक्राफ्ट आपस में एक दूसरे के साथ टकरा गए। एक जो मिराज था वो टकराने के तुरंत बाद जाके क्रैश हो गया मुरैना में। तो उसमें जो पायलट बैठे थे विंग कमांडर हनुमंत राव सारथी, वो ओवरऑल इजेक्ट नहीं कर पाए। लेकिन जो दूसरा सुखोई 30 था वो कुछ डिस्टेंस तक उड़ा, तो ओवरऑल अगर आप देखो तो उसके पायलट्स इजेक्ट कर ले गए, उसमें जो दो पायलट्स थे वो इजेक्ट कर गए। तो सुखोई वाला भरतपुर तक उड़ के क्रैश हुआ, इसलिए उसके पायलट्स इजेक्ट कर गए। मिराज वही मुरैना में आपका क्रैश कर गया, उसका पायलट इजेक्ट नहीं कर पाए, इसलिए विंग कमांडर हनुमंत राव सारथी जी हमें छोड़ के चले गए। तो इस कंडक्ट में कोर्ट ऑफ इंक्वायरी बनी। इस कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ने अपनी इन्वेस्टिगेशन को कंप्लीट कर लिया है। ये इन्वेस्टिगेशन की जो फाइंडिंग्स है एयर हेडक्वार्टर्स भेजी जाएंगी ड्यू प्रोसेस के बाद। बाद में जब ये फाइंडिंग्स पब्लिक होंगी तब जाके पता चलेगा कि एक्चुअली में यहां पे हुआ क्या। प्लस यहां पे ब्लैक बॉक्सेस को एनालाइज किया गया होगा। जो तीसरा फाइटर जेट है जो कि यहां पे नहीं कोलाइड हुआ था उसके सबमिशंस को चेक किया जाएगा। जो दो फाइटर पायलट इजेक्ट कर गए थे उसके सबमिशंस को देखा जाएगा। दोनों एयरक्राफ्ट्स के जो डाटा रिकॉर्ड्स हैं उनको देखा जाएगा और उसके बेसिस से पता किया जाएगा कि हाँ भाई एक्चुअली में क्या हुआ होगा।
अब इसका टेक्स्ट में parliamentary standing committee of defence ने अपनी रिपोर्ट टेबल की थी मार्च 2022 में। डिफेंस मिनिस्ट्री ने बोला था कि 105 एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट्स हुए हैं 11th और ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान के समय पे। एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट्स का एवरेज 11th five year plan में 1 अप्रैल 2007 से 31 मार्च 2012 में प्रति साल 13 एक्सीडेंट्स का था। ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में अप्रैल 1 2012 से 31 मार्च 2017 में प्रति साल 8 एक्सीडेंट्स का एवरेज हो गया, तो एक इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिल रहा है। तेरहवें फाइव ईयर डिफेंस प्लान्स में आपका एवरेज प्रति साल एक्सीडेंट्स हैं 6, तो कुल मिला के अगर आप देखो तो from 13 accidents per year in the 11th plan, 11th defence plan, in the 13th defence plan the number of accidents per year has gone down to 6। तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं कि over the course of year aircraft accidents को हम लोग सक्सेसफुली कम कर पा रहे हैं, तो ये अपने आप में एक अचीवमेंट तो देखिए है। फिर अगर आप देखो फरवरी 2021 में पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट रिलीज हुई और उसने बताया कि पिछले दो डिकेड्स में इंडियन एयरफोर्स ने अप्रॉक्सीमेटली प्रति साल 2.5 लाख घंटे की उड़ान पूरी की है with the inventory of aircraft we have. और एक कंसर्टेड एफर्ट यहां पे पुटअप किया गया है नंबर ऑफ एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट्स को कम करने के लिए, और कहीं ना कहीं हम कम करने में इसको सक्सेसफुल भी रहे हैं। फिर अगली news, GS paper 2 bilateral agreements, India Australia to sign agreement on mutual recognition of qualification. तो भैया ऑस्ट्रेलिया के एजुकेशन मिनिस्टर जेसन क्लेयर साहब दिल्ली पहुंचे, ऑस्ट्रेलियन हायर एजुकेशन लीडर्स की डेलीगेशन को लेके पहुंचे और दोनों कंट्रीज के बीच में एजुकेशन के फील्ड में कोलैबोरेशन को कैसे बढ़ाया जा सकता है इसके बारे में यहां पे चर्चा होगी। तो इंडिया की ऑफिशियल विजिट पे आए हैं ऑस्ट्रेलिया के एजुकेशन मिनिस्टर क्लेयर साहब फ्रॉम 28 फरवरी टू 3 मार्च। एक स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम को ये अटेंड करेंगे। फिर एक सीरीज ऑफ मीटिंग होगी इनकी इंडिया की यूनियन एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान साहब के साथ। बायलेटरल रिलेशंस को मोमेंटम दिया जाएगा in the domain of education. ये दोनों मिनिस्टर साइन करेंगे mechanism for the mutual recognition of qualifications, जिसमें दोनों कंट्रीज में होने वाली एजुकेशन की क्वालिफिकेशन को म्यूचुअल रिकॉग्निशन दिया जाएगा। देखे जाए तो ऑस्ट्रेलिया के मिनिस्टर के हिसाब से this will be the broadest and most favourable recognition agreement India has signed with any other country. फिर ऑस्ट्रेलिया के मिनिस्टर साहब ये भी बोल रहे हैं कि इंडिया की नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में ये बोला गया है कि हायर एजुकेशन और वोकेशनल एजुकेशन में एनरोलमेंट बढ़ाया जाएगा 2035 तक 50%। तो इसके चलते ऑस्ट्रेलिया के जो एजुकेशन प्रोवाइडर्स हैं, जो यूनिवर्सिटीज हैं, जो कॉलेजेस हैं, वो इंडिया के साथ कोलैबोरेट कर सकते हैं और ओवरऑल इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठा सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया के एजुकेशन मिनिस्टर के बाद ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर साहब एंथोनी अल्बनीज साहब भी इंडिया में आएंगे अर्ली मार्च में, और शायद ऐसा बताया जा रहा है कि मिस्टर एंथोनी अल्बनीज साहब के समय पे ऑस्ट्रेलिया की जो डीकन यूनिवर्सिटी है ना, वो अपना इंडिपेंडेंट फॉरेन कैंपस अनाउंस करेगी गुजरात के गिफ्ट सिटी में।
तो ये हो जाएगा पहली इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी जो अपना ऑफशोर कैंपस इंडिया के अंदर खोल रही है। अभी के लिए ऐसे प्रिलिमिनरी अनाउंसमेंट आ गए हैं जो कि एक्चुअली में ग्राउंड लेवल पे एग्जीक्यूट होंगे ही होंगे, क्योंकि जब तक न्यूज़ कंफर्म नहीं होती तब तक प्रेस में रिलीज नहीं की जाती है इन पर्टिकुलर पॉलिटिशियंस के द्वारा। फिर भैया अगली news, GS paper 2 3, government policy, social media resolution, portal open for complaints against decision of social media platform. तो भैया मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने लॉन्च किया है ग्रीवेंस एपलेट कमिटी पोर्टल, और ये पोर्टल लॉन्च किया गया है आईटी रूल्स 2021 के अंदर। To be precise, information technology intermediary guidelines and digital media ethic code rule 2021 के अंदर। इन रूल्स को पिछले साल अमेंड किया गया था और यह बोला गया था कि ये रूल्स इंडिया के आर्टिकल 14, आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 को फॉलो करेंगे। तो इन रूल्स में वाइस वर्सा दोनों सॉर्ट ऑफ आप कह लो फ्लो है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो किसी सोशल मीडिया पे कोई सोशल मीडिया पोस्ट आया, ठीक है ना, उस पोस्ट को, आपके पोस्ट को टेक डाउन कर लिया गया, तो उस केस में आप जाके उस सोशल मीडिया से कंप्लेन कर सकते हो कि भाई आपने मेरे पोस्ट को गलत तरीके से टेक डाउन किया। आपने कुछ पोस्ट किया और किसी दूसरे पर्सन को आपका पोस्ट नहीं पसंद आया, तो वो सोशल मीडिया से बोल सकता है कि भाई इनके पोस्ट को टेक डाउन करो। मैं आपको एक खास बात बताता हूं, ये जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है ना, ये अपने आप को प्राइवेट इंटरमीडियरीज की तरह दिखाने की कोशिश करते हैं और ये बोलते हैं कि इनके खुद के नियम कानून हैं और वो नियम कानून बिल्कुल सेट परफेक्ट है। तो कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म कुछ ऐसे कंटेंट को भी टेक डाउन कर देते हैं जो कि इनके रूल्स को वायलेट करते हैं, बट इंडिया के रूल्स में वो सेट बैठते हैं। तो कुछ ऐसे मैसेजेस, कुछ ऐसे सोशल मीडिया पोस्ट जो कि ओवरऑल इंडिया के नियम कानून के हिसाब से सही है, बट इन सोशल मीडिया इंटरमीडिएट्स के नियम कानून के हिसाब से गलत है, वो भी टेक डाउन हो जाते हैं। तो अब ग्रीवेंस एपलेट कमिटी बना दी गई है और अगर ग्रीवेंस एपलेट कमिटी ये बोल देती है कि ये टेक डाउन गलत है, तो उस केस में उस सोशल मीडिया मैसेज को रीस्टोर करना पड़ेगा इन पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशंस को। और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिनिस्ट्री तो ये तक कह रही है कि हम जल्दी डिजिटल इंडिया बिल लेके आएंगे, जिससे इन आईटी रूल्स 2021 को हम स्टैट्यूटरी बैकिंग देंगे, ठीक है ना। तो ग्रीवेंस एपलेट कमिटी एक ओवरऑल पॉलिसी और लीगल फ्रेमवर्क होगा जिससे इंटरनेट को इंडिया में off safe, open, safe, trusted और अकाउंटेबल बनाया जाएगा। ये ग्रीवेंस एपलेट कमिटी एक वर्चुअल डिजिटल प्लेटफॉर्म की तरह काम करेगा और ये केवल ऑनलाइन और डिजिटली ऑपरेट करेगा। पूरा का पूरा अपील प्रोसेस यहां पे डिजिटली कंडक्ट किया जाएगा, मतलब कोई फिजिकल इंटरेक्शन नहीं होगा। डिजिटली और ऑनलाइन मोड में आप अपनी कंप्लेन को रजिस्टर करोगे, उस पर एक्शन भी डिजिटली ही लिया जाएगा। फिर जीएस पेपर थी space, ISRO successful in key test for India's moon mission. तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने सक्सेसफुली कंडक्ट किया है flight acceptance hot test of the CE twenty cryogenic engine that will power the cryogenic upper stage of the LVM three launch vehicle for the Chandrayaan three mission.
आपको पता होना चाहिए चंद्रयान मिशन हमारी Indian space research agency launch करने वाली है। उसके लिए जो लॉन्च व्हीकल है वो एल वी एम थ्री है। इस लॉन्च व्हीकल को पावर करने के लिए जो क्रायोजेनिक अपर स्टेज है उसमें जो सी ई ट्वेंटी क्रायोजेनिक इंजन लग रहा है उसका यहां पे हॉट टेस्टिंग हुई है और ये टेस्टिंग सक्सेसफुल रही है। 24 फरवरी को ये टेस्टिंग हुई थी इसरो प्रोपल्सन कॉम्प्लेक्स महेंद्रगिरी तमिलनाडु में। ये जो टेस्ट था वो कंडक्ट किया गया 25 सेकंड के लिए at the high altitude test facility. जो रिजल्ट्स हैं वो सेटिस्फैक्टरी हैं, प्रेडिक्शंस के साथ मैच कर रहे हैं। आगे आने वाले समय में ऐसा अनुमान है कि हम अपने क्रायोजेनिक इंजन को प्रोपेलेंट टैंक्स के साथ इंटीग्रेट कर पाएंगे, उसके स्टेज स्ट्रक्चर्स और एसोसिएटेड फ्लूइड लाइंस प्रॉपर तरीके से इंटीग्रेट हो पाएंगे फ्लाइट क्रायोजेनिक स्टेज के साथ। ठीक है ना भाई, तो ये सब चीजें हैं। तो इसके साथ अगर आप देखो तो ये भी बताया गया है कि the flight acceptance hot test of the C twenty cryogenic engine comes a day after the Chandrayaan three lander successfully completed the crucial E M I E M C electromagnetic interference और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉम्पैटिबिलिटी का जो टेस्ट था वो भी इस पर्टिकुलर इंजन ने पास कर लिया बेंगलुरु की you are Rao satellite centre में। अगर आप चंद्रयान थ्री इंटरप्लेनेटरी मिशन की बात करो तो यहाँ पे तीन मॉड्यूल्स हैं, प्रोपल्शन मॉड्यूल, लैंडर मॉड्यूल और रोवर मॉड्यूल। इन तीनों मॉड्यूल को इफेक्टिवली डिप्लॉय करने के लिए रेडियो फ्रीक्वेंसी कम्युनिकेशन तीनों प्रकार के मॉड्यूल्स के बीच में स्टैब्लिश करना है। चंद्रयान थ्री इंडिया का तीसरा मून मिशन है, चंद्रयान टू के बाद का फॉलो ऑन मिशन है। इसमें सेफ लैंडिंग कराई जाएगी मून की सरफेस पे, वहां पे एक रोवर को डिप्लॉय किया जाएगा। लॉन्च व्हीकल मार्क थ्री के ऊपर इसको लॉन्च किया जाएगा from Sriharikota at Satish Dhawan space centre, इसी साल लॉन्च किया जाएगा। ठीक है भाई, तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज थी जो आपके साथ डिस्कस की। आज आते हैं एडिटोरियल के ऊपर। एडिटोरियल में बात करेंगे हम अडॉप्ट अ हेरिटेज स्कीम की। देखिए अडॉप्ट अ हेरिटेज स्कीम 2017 में लॉन्च की थी बीजेपी सरकार ने, और इस पर्टिकुलर स्कीम में कुछ अमेंडमेंट्स किए हैं, आप कह लो ये फरवरी 2023 में। अब अगर आप देखो तो ओवरऑल फरवरी की जो स्कीम है ना, फरवरी 2023 में जो अमेंडमेंट्स किए गए अडॉप्ट हेरिटेज में, उसमें ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि 15 अगस्त 2023 तक 500 प्रोटेक्टेड साइट्स आएंगी अडॉप्ट हेरिटेज स्कीम के अंदर, उसके बाद 500 साइट्स और आएंगी। अडॉप्ट अ हेरिटेज आप समझ सकते हो क्या है, प्राइवेट फर्म, कंपनी और पब्लिक सेक्टर एक पर्टिकुलर हेरिटेज वाली जगह को पूरी तरीके से अडॉप्ट कर लेंगी। फिर वहां पे जो आर्कियोलॉजिकल साइट्स है, वहां पे जो मॉन्यूमेंट्स हैं, उनको मेंटेन करना, उनको प्रिजर्व करना, उनको कंजर्व करना, वहां पे टूरिज्म को प्रमोट करना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना, वो सिर्फ फिर उस प्राइवेट फर्म की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, सरकार यहां पे अलग हो जाएगी। और ऐसी प्राइवेट फर्म्स, कंपनीज और पब्लिक सेक्टर यूनिट को बोला जाएगा मॉन्यूमेंट मित्रास। ठीक है ना भाई।
और सरकार यहाँ पे इस पर्टिकुलर स्कीम को बहुत जोरों शोरों से प्रमोट कर रही है, क्योंकि सरकार को लगता है कि अगर ये प्राइवेट कंपनी सामने आके एक पर्टिकुलर हेरिटेज की जगह को अडॉप्ट कर लेती हैं तो आगे आने वाले समय में इन हेरिटेज की जगह को कंजर्व भी किया जा सकता है और सरकारी खर्चा भी यहाँ पे कम होगा। बट ऑथर बोल रहा है कि अगर हमें अपने हेरिटेज की जगह को प्रोटेक्ट करना है तो इस स्कीम को हमें रोकना पड़ेगा। क्यों? तो ऑथर देखिए वजह क्या बता रहा है। अडॉप्ट हेरिटेज स्कीम के अंदर जो बिजनेसेस हैं वो अपने कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के पैसों को इस्तेमाल करके टिकट ऑफिस बनवाएंगे, रेस्टोरेंट बनवाएंगे, म्यूजियम बनाएंगे, इंटरप्रिटेशन सेंटर्स बनाएंगे, टॉयलेट्स बनाएंगे, वॉकवे बनवाएंगे। इन मॉन्यूमेंट्स के आसपास इनको इल्यूमिनेट किया जाएगा, गाइडेड टूर सेटअप किए जाएंगे, कल्चरल प्रोग्राम्स कंडक्ट कराए जाएंगे, light and sound show conduct कराए जाएंगे, विजिटर सर्विसेज और एम्यूनिटीज प्रोवाइड की जाएंगी। तो उससे तो तीन चार चीजें होंगी। उस पर्टिकुलर हेरिटेज की हिस्टोरिकल वैल्यू को प्रोटेक्ट करने की बजाय इस पर्टिकुलर अपॉर्चुनिटी को, इस पर्टिकुलर स्कीम को ये businesses as a commercial opportunity लेंगे। वो उस पर्टिकुलर जगह पे टूरिज्म को प्रमोट करने की कोशिश करेंगे और इन पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशंस के पास कोई यहां पे आप कह लो एक्सपर्टीज नहीं होगा इस काम को करने के लिए। जैसे एग्जांपल यहां पे क्या दे रहे हैं, मोरबी में जो ब्रिज था, इस ब्रिज की इंजीनियरिंग के लिए एक वॉच कंपनी को परमिशन दी गई और बाद में मोरबी ब्रिज ट्रेजेडी हुई, कितने लोगों की जान चली गई हमको ये पता है। उसी प्रकार से हेरिटेज साइट्स को मेंटेन करने के लिए ट्रेंड प्रोफेशनल्स की जरूरत है। म्यूजियम्स और इंटरप्रिटेशन सेंटर्स में जिन लोगों को जानकारी है उनकी जरूरत है, ना कि नए बिजनेसेस जिनको ओवरऑल कॉलोनियल आर्किटेक्चर के बारे का एबीसीडी भी नहीं पता है। वो किसी एक्सपर्ट को हायर करेंगे इस बात के चांसेस भी कम है। तो इससे होगा क्या, जो मैंडेट है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का वो हट जाएगा, तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया कोई मेजर रोल प्ले नहीं कर पाएगा। एक सारनाथ इनिशिएटिव लाया गया था जिससे गाइडलाइंस रिलीज की गई थी archaeological survey of India, Getty Trust, US, British Museum और नेशनल कल्चरल फंड के द्वारा, जिसमें यह बताया गया था कि किस प्रकार से इंडिया की आर्कियोलॉजिकल साइट से ऑब्जेक्ट्स को एक्सकेवेट किया जाएगा और विजिटर्स के साथ शेयर किया जाएगा इन एन इंगेजिंग मैनर। तो इसी कंटेक्स्ट में अगर आप देखो तो ओवरऑल ये जो अडॉप्ट हेरिटेज स्कीम का जो नया वर्जन आया है फरवरी 2023 में, ये डिफीटिंग है। क्यों डिफीटिंग है? क्योंकि पहली बात ये एक्सेसिवली कॉमर्शियलाइज करने की कोशिश करेगा हमारी हेरिटेज प्लेसेस को। दूसरी बात, जो कंपनीज, जो बिजनेसेस यहां पे ऑपरेशंस को ओवरटेक करेंगे उनको इस पर्टिकुलर फील्ड में किसी भी प्रकार का कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है, तो वो प्रॉपर तरीके से ग्राउंड लेवल पे चीजों को इंप्लीमेंट कर पाएंगे, इस बात पे डाउट है। दूसरा, बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स जो इस अडॉप्ट हेरिटेज स्कीम के अंदर आ रहे हैं, जैसे कि सांची के स्तूपा, थांजावुर में बृहदेश्वरा टेम्पल, फतेहपुर सीकरी में अकबर का पैलेस सिटी, यहां पे ऑलरेडी टूरिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज्यादा है, तो ये बिजनेसेस अब और क्या टूरिस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर करेंगे और कितनी गिफ्ट शॉप और टिकट ऑफिसेज लगाएंगे।
और प्लस ये businesses in particular heritage places पे अपनी ब्रांडिंग शुरू कर देंगे, अपने बिजनेसेस को प्रमोट करना शुरू कर देंगे, इन साइट्स को प्रोटेक्ट करेंगे, इस बात के चांसेस कम ही लग रहे हैं। और प्लस अगर एक बड़ा बिजनेस एक पर्टिकुलर हेरिटेज साइट को अडॉप्ट करता है तो उस केस में उस बिजनेस के एम्प्लॉयज आके यहाँ पे कॉमर्शियलाइज करेंगे एक्टिविटी को, जो लोकल लोग हैं, जो आसपास के लोग हैं, जो इन पर्टिकुलर इलाके के टूरिज्म से बेनिफिट करते थे, टूरिस्ट गाइड की तरह काम करते थे, उनकी जॉब जा सकती है। तो अगर कोई बड़ा बिजनेस हाउस मान लो फतेहपुर सीकरी में ओवरऑल अडॉप्ट करता है, तो फिर फतेहपुर सीकरी के अंदर जो लोकल गाइड्स काम कर रहे थे, क्या गारंटी है कि उनकी नौकरियां बचेंगी? कल की डेट में वो बड़ा बिजनेस बोलेगा कि केवल हमसे सर्टिफाइड गाइड यहां पे काम करेंगे। तो बहुत सी प्रॉब्लम्स हैं यहां पे, ठीक है। तो इसीलिए बताया जा रहा है कि भाई अडॉप्ट एंड हेरिटेज स्कीम को यहां पे रोकने की जरूरत है। फिर अगर आप देखो तो कुछ साइट्स ऐसी हैं अडॉप्ट हेरिटेज स्कीम में सिलेक्ट हुई जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की लिस्ट पे भी नहीं आती, और कुछ ऐसे स्टेट्स में पड़ती हैं जहां पे आर्कियोलॉजिकली डायरेक्टोरेट्स नहीं है। तो ना वो केंद्र की सरकार के रेगुलेशन के अंदर आएंगे, ना वो राज्य की सरकार के रेगुलेशन के अंदर आएंगी, वो सीधे सीधे एक बिजनेस एंटरप्राइज की या एंटिटी की सब्सिडरी हो जाएंगी, और वो अपने आप में इंडिया के कल्चर और हिस्ट्री से खेलने वाली बात है। और सबसे खास बात दोस्तों ये कि ये जो स्कीम है ये यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर आती है, बट ऐसा लग रहा है कि ये स्कीम टूरिज्म को प्रमोट कर रही है, यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के ऑब्जेक्टिव्स को प्रमोट कर रही है। तो जो स्कीम कल्चर मिनिस्ट्री के अंदर आ रही है वो कल्चर को प्रोटेक्ट करने का काम करे, ना कि टूरिज्म को प्रमोट करने का। तो स्कीम तो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंदर है, बट प्रमोट करती है वो यूनियन टूरिज्म को नजर आ रही है। समझ में आया? तो ये सब बातें ओवरऑल यहां पे बताई हैं। तो अब करना क्या चाहिए? अगर आप सच में इस प्रकार के हेरिटेज को प्रमोट करने के लिए कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के फंड्स का इस्तेमाल कर रहे हो तो सीएसआर फंड्स को ग्रांट्स की तरह इस्तेमाल करना चाहिए for researching, writing and publishing high quality text book. हमारी हिस्ट्री को पढ़ाने की इमेजिनेटिव और इफेक्टिव वेज को डिवाइस करना। जो ट्रेडर्स और शॉपकीपर्स हैं वो स्कूल लाइब्रेरीज को फंड कर सकते हैं आर्काइवल मटेरियल्स के कलेक्शन के लिए। पुरानी किताबें, मैप्स, ओल्ड फोटोग्राफ्स को मॉन्यूमेंट में सजा के रखा जा सकता है, उनको कंजर्व किया जा सकता है। फिर सुधा मूर्ति और एन नारायण मूर्ति ने बहुत से ऑर्गेनाइजेशंस को दान दिया, ठीक है ना। और ये ऑर्गेनाइजेशन का काम क्या था? हिस्ट्री को प्रॉपर तरीके से राइट करना, हिस्ट्री का प्रॉपर टेक्सचुअल रिकॉर्ड और आर्कियोलॉजिकल एविडेंस को मेंटेन करना। कुछ इसी प्रकार का काम बाकी कॉर्पोरेट्स भी अपने कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के फंड के थ्रू कर सकते हैं, ठीक है ना। कोविड नाइनटीन पैंडेमिक के बाद अगर आप देखो तो जो ह्यूमैनिटीज और सोशल साइंस का डिपार्टमेंट है कुछ यूनिवर्सिटीज में, वहां पे कोई हायरिंग हो ही नहीं रही है, कोई टीचर आ ही नहीं रहा है, बच्चों को रेगुलरली पढ़ाया नहीं जा रहा है। तो इन यूनिवर्सिटीज में, इन डिपार्टमेंट्स में हायरिंग होनी चाहिए। इन डिपार्टमेंट्स के कोर्सेज को लेने के लिए बच्चों को आप कह लो इंस्पायर करना चाहिए, उनको पुश करना चाहिए, वगैरह वगैरह।
तो इस प्रकार से आप सीएसआर के फंड्स को इस्तेमाल करोगे, आप ज़्यादा बेहतर काम कर लोगे। अगर आप एक पर्टिकुलर कॉर्पोरेट को पूरा का पूरा हेरिटेज साइट ही दे देते हो तो वो लॉन्ग टर्म में उसको अपनी ब्रांडिंग के लिए इस्तेमाल करेगा, बिजनेस के लिए इस्तेमाल करेगा। इंडिया की कल्चरल हिस्ट्री को प्रोटेक्ट करने वाला काम तो भाई देखो होगा, इस बात के चांसेस काफ़ी कम है। फिर आ जाते हैं अगली न्यूज़ पे, Indian democracy diminished and declining. Ashwini Kumar साहब ने इस आर्टिकल को लिखा है, क्या बता रहे हैं? देखिए, आप कहीं ना कहीं ओवरऑल इस पर्टिकुलर आर्टिकल में प्रेजेंट सरकार को क्रिटिसाइज किया जाएगा। बहुत कुछ खास यहाँ पे है नहीं, मैं जल्दी जल्दी से आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता देता हूँ। तो रिपब्लिक डे परेड हुई जनवरी में, इंडिया की सॉफ्ट और हार्ड पावर को दिखाया गया। फिर प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू साहब ने हाउस ऑफ पार्लियामेंट में अपना कस्टमरी एड्रेस दिया, गवर्नमेंट ने अपना एम्बिशियस एजेंडा बताया, हमने बताया कि हम डेवलप्ड नेशंस की रैंक्स को ज्वाइन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो नो डाउट इंडिया की जो सिग्निफिकेंट अकॉम्प्लिशमेंट है साइंस एंड टेक के फील्ड में, हार्ड पावर के फील्ड में, इसको हमारे सामने पोर्ट्रे किया जा रहा है। But at the same point of time depth and quality of democratic engagement गिर रहा है। रिसेंटली अपोजिशन लीडर्स के पार्लियामेंट्री स्टेटमेंट्स को एक्सपंज किया गया, प्राइम मिनिस्टर साहब की स्पीच को राज्यसभा में डिसरप्ट किया गया, अपोजिशन के एमपी को सस्पेंड किया गया for recording the proceedings of the house. बताओ ये कौन थे? और उसके साथ साथ अगर आप देखो तो बहुत सी ऐसी चीजें हुई हैं जिससे हमारी डेमोक्रेसी की एक्चुअल एग्जिस्टेंस में सवाल उठता है। जैसे कि 18 साल का दलित स्टूडेंट ने ओवरऑल यहाँ पे सुसाइड कर लिया क्योंकि उसके ऊपर अनबेरेबल डिस्ट्रेस आ रहा था कास्ट सेग्रीगेशन के चलते। एक 16 साल के दलित बच्चे को अपने प्रिंसिपल द्वारा मारा गया क्योंकि प्रिंसिपल की बोतल से उसने पानी पी लिया था। तो इससे पता चलता है कि अभी भी हिस्टोरिकल और सोशल इनइक्वालिटीज इंडिया में एग्जिस्ट करती है। फिर इंडिया के अंदर एक 15 साल पुराने रोड ब्लॉकिंग के केस में एक sitting member of legislative assembly Uttar Pradesh को कन्विक्ट किया गया एक कोर्ट के द्वारा। तो 15 साल पुराने मैटर में अब कन्विक्शन हो रहा है तो कहीं ना कहीं पॉलिटिकल एजेंडा नजर आ रहा है। तो ऑथर बस यहाँ पे यही बोल रहा है कि कॉन्स्टिट्यूशन में एक लिबर्टेरियन प्रॉमिस है और वो लिबर्टेरियन प्रॉमिस के बावजूद कहीं ना कहीं डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स इंडिया के अंदर हिलते नजर आ रहे हैं। पॉलिटिकल सामंजस्य जहां पे नहीं बैठता वहां पे ताकत को इस्तेमाल करके उसको दबाने वाली एक्टिविटीज हमें देखने को मिलती है। आज की डेट में जो पॉलिटिकल लैंग्वेज है वो हाइपोक्रेसी में घिरी हुई है, पर्सनल एनिमोसिटीज को प्रमोट करती है, कॉन्स्टिट्यूशन की डिग्निटी को वायलेट करती है, वगैरह वगैरह। तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बोल रहे हैं ऑथर। कहीं ना कहीं इंडिया की डेमो, भले इंडिया प्रोग्रेस कर रहा है, अपनी हार्ड पावर में आगे बढ़ रहा है, बट डेमोक्रेटिक क्रेडेंशियल्स इंडिया के कहीं ना कहीं क्रिटिसाइज हो रहे हैं। लैंग्वेज जो डेमोक्रेसी है वो कहीं ना कहीं न्यूट्रलाइज हो रही है, ओवरऑल डाइल्यूट हो रही है। ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही हैं। फिर भाई अगला article, international courts and climate change. If Vanuatu's request for an advisory opinion goes through, the ICJ will have multiple questions to address regarding climate change and reparations. भैया 16 कंट्रीज ने मिलकर एक ग्रुप बनाया जिसको लीड कर रहा था वनाउतु, जो कि एक आइलैंड कंट्री है साउथ पैसिफिक ओशन ने। और इस पर्टिकुलर ग्रुप ने इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से एडवाइजरी ओपिनियन माना है क्लाइमेट चेंज के इशू को लेके।
ये पर्टिकुलर मुद्दा कब उठाया गया था? ये मुद्दा उठाया गया था सितंबर 2021 में। सितंबर 2021 में वनाउतु नाम की कंट्री ने एक इनिशिएटिव लॉन्च किया यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के थ्रू, जिसके थ्रू एडवाइजरी ओपिनियन मांगा गया इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से to clarify the legal obligation of all countries to prevent and redress the adverse effect of climate change. मतलब वनाउतु ने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में क्वेश्चन उठाया कि भाई ये जो डेवलप्ड कंट्री है इनका क्या लीगल ऑब्लिगेशन है, ये कैसे रिस्पॉन्सिबल है क्लाइमेट चेंज को टैकल करने के लिए। और शुरू में तो 16 कंट्रीज सामने आई, अब तो हंड्रेड्स ऑफ कंट्रीज इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव को सपोर्ट कर रही हैं। Okay, small island developing states, छोटे छोटे आइलैंड जो चारों तरफ से समुंदर में घिरे हुए हैं वनाउतु जैसे, उनके ऊपर जो क्लाइमेट चेंज की वजह से इंपैक्ट आएगा, इसके लिए कौन कंपनसेशन देगा, कौन रिस्पॉन्सिबल होगा, यह क्वेश्चन पूछा गया है आईसीजे से। अब इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के पास दो ज्यूरिसडिक्शन है, contentious jurisdiction, advisory jurisdiction. Contentious jurisdiction के अंदर कुछ मेंबर स्टेट्स, कुछ कंट्रीज जो कि म्यूचुअली रेडी हैं कि हाँ भाई चलो हम अपने केस को इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को रेफर कर देते हैं, जो ये डिसीजन सुनाएंगे हम मानेंगे। दूसरा होता है एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन। एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन के अंदर United Nation General Assembly, Security Council और स्पेशलाइज्ड बॉडी ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ये आईसीजे के पास एक लीगल क्वेश्चन भेजेंगे उसके ओपिनियन के लिए और आईसीजे अपना ओपिनियन देगा। मैं आपको बता दूं आईसीजे का एडवाइजरी ओपिनियन नॉन बाइंडिंग है, बट अगर आईसीजे कोई ओपिनियन देता है तो it will have normative weight, वो इंटरनेशनल लॉ को क्लैरिफाई करेगा और फिर जो कंट्री आईसीजे के डिसीजन को कॉन्ट्रडिक्ट, वायलेट करती नजर आएगी, वो कहीं ना कहीं इंटरनेशनल लॉ तोड़ती नजर आएगी। तो भले ही आईसीजे का एडवाइजरी ओपिनियन यहां पे एक बाइंडिंग रोल प्ले नहीं करेगा, बट कहीं ना कहीं अकाउंटेबिलिटी को इन्फोर्स करने की कोशिश जरूर करेगा। तो आज की डेट में बहुत से लीगल इंस्ट्रूमेंट्स एग्जिस्ट करते हैं, जैसे UNF triple C, Kyoto protocol, Paris agreement, लेकिन उसके बावजूद भी इंटरनेशनल कम्युनिटी क्लाइमेट चेंज की प्रॉब्लम से लड़ नहीं पा रही है। तो वनाउतु ने यहां पे लीड करके एक नया प्रकार का तरीका ढूंढने की कोशिश की है क्लाइमेट जस्टिस को इंश्योर कराने के लिए। तो अब ये पर्टिकुलर जो ड्राफ्ट रेजोल्यूशन है वनाउतु का पास हो जाता है और आईसीजे के पास रिक्वेस्ट आती है, तो आईसीजे करेगा क्या? तो सबसे पहली चीज तो आईसीजे ये आइडेंटिफाई करेगा कि अलग-अलग कंट्रीज के इंटरनेशनल लॉ ऑब्लिगेशंस हैं क्या क्लाइमेट सिस्टम के रिस्पेक्ट में, anthropogenic emissions of green house gas से रिलेटेड क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है अलग-अलग कंट्रीज की। आईसीजे यहां पे इंटरप्रेट करेगा, क्लैरिफाई करेगा इंटरनेशनल क्लाइमेट चेंज लॉ। एक पर्टिकुलर कंट्री अगर कोई एमिशन करती है, क्लाइमेट को चेंज करती है, तो उससे जो दूसरी कंट्री पे डिस्ट्रक्शन आएगा उसके लिए कितना हर्जाना देना चाहिए उस पॉल्यूटर कंट्री को। ये जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं जिन्होंने पास्ट के समय पे इतना सारा पॉल्यूशन एमिशन किया है, ये किस प्रकार से अकाउंटेबल है आज की डेट में, इस बात के ऊपर डिस्कशन करेगा।
तो एक बहुत होलिस्टिक आप कह लो एनालिसिस यहाँ पे हम आईसीजे से एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि क्लाइमेट जस्टिस और क्लाइमेट चेंज की इस जंग में आगे आने वाले समय में हो सकता है हमें थोड़ी सी स्पीड दे। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी 27 में एक लॉस एंड डैमेज फंड बनाने की भी बात की गई थी। तो ये लॉस एंड डैमेज फंड में कैसे डेवलप्ड कंट्रीज डेवलपिंग कंट्रीज को कंपनसेट कर सकती हैं, इसके बाद इसके बारे में भी आईसीजे यहाँ पे बात करेगा। और ऐसा नहीं है कि आईसीजे के पास ही ये लीगल इनिशिएटिव गया, ऐसे लीगल इनिशिएटिव्स और भी रहे हैं, जैसे कि commission for small island states on climate change in international law, जिसमें एंटीगा और बारब्यूडा और टुवालो जैसी कंट्रीज हैं। उन्होंने Hamburg based international tribunal for the law of seas से एडवाइजरी ओपिनियन मांगा है। किस बारे में एडवाइजरी ओपिनियन? कि भाई United Nations convention on the law of sea के अंदर अलग अलग मेंबर कंट्रीज के स्पेसिफिक ऑब्लिगेशन क्या है with respect to preventing, controlling and reducing pollution of the marine environment. तो इंटरनेशनल बॉडीज में एडवाइजरी ओपिनियन मांगा जा रहा है इंपॉर्टेंट ट्राइब्यूनल्स का, जैसे आईसीजे से मांगा गया है, फिर international tribunal for the law of seas से मांगा गया है। ये एडवाइजरी ओपिनियंस ऑब्वियस सी बात है पैनेशिया नहीं है, ये प्रॉपर जवाब नहीं दे पाएंगे, बट हाँ ये एक डायरेक्शन हमें जरूर दिखा पाएंगे, वो डायरेक्शन जो कि अलग अलग कंट्रीज के ऊपर प्रेशर डालेगा एक्शन लेने के लिए, कंक्रीट एक्शन लेने के लिए। फिर भाई अगली news, religious polarisation in Kashmir. Kashmiri Pandit और बैंक गार्ड संजय शर्मा को टेररिस्ट गनमैन में पुलवामा में मार दिया। ऑब्वियस सी बात है, कोशिश क्या है जो माइनॉरिटी कम्युनिटी है कश्मीर वैली में उसको डराना। अगर आप देखो तो 1990 में जानकी नाथ जी को मारा गया, तो उसके बाद सेकंड जो कश्मीरी पंडित मारे गए हैं वो संजय शर्मा है। डिलिबरेट तरीके से टेररिस्ट ने यहाँ पे इस प्लॉय को डिप्लॉय किया है माइनॉरिटी कम्युनिटी के लोगों को डराने के लिए, और एक बार फिर से सिक्योरिटी एजेंसीज यहाँ पे फेल होती नजर आई हैं। ऑब्वियसली बात है ये टेररिस्ट लोग हमारी आर्मी का तो कुछ ज्यादा बिगाड़ नहीं सकते, तो भोले भाले और कमजोर सिविलियंस को यहाँ पे टारगेट कर रहे हैं। उसके बाद इंडियन आर्मी ने ऑपरेशंस किए, एक आर्मी जवान शहीद हो गया, दो मिलिटेंट्स की यहाँ पे जान गई। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बोला कि संजय शर्मा पे जिसने अटैक किया हमने बदला ले लिया है। लेकिन बात यह है कि कहीं ना कहीं जो कश्मीरी पंडित हैं वो वैली में डरे हुए हैं, कहीं ना कहीं आर्मी ऑपरेशन के चलते कश्मीर के जो लोकल लोग हैं उनको थोड़ी इनकन्वीनियंस हो रही है। उनतीस सिविलियंस की मौत हुई है पिछले साल, पचपन सौ कश्मीरी पंडित फिर से वैली को छोड़ के चले गए। इस बार उनको किसी ने भगाया नहीं, बट डर के मारे कहीं ना कहीं चले गए। अब बहुत से जो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज हैं, हुर्रियत कॉन्फ्रेंस हैं, उन्होंने इस प्रकार के अटैक को क्रिटिसाइज किया है और ये बोला है कि केंद्र की सरकार की पॉलिसीज में कुछ तो गड़बड़ है कि भाई ये डेथ्स हो रही हैं यहाँ पे। लेकिन बात दोस्तों यहाँ पे कि ये स्केयर पॉलिटिक्स है। कश, पाकिस्तान बेस्ड टेररिस्ट इंडिया के अंदर इन्फिल्ट्रेट करते हैं और इस प्रकार की ग्रूसम और आप कह लो क्रूअल हैपनिंग्स को एग्जीक्यूट करते हैं और डराने की कोशिश करते हैं। और केंद्र की सरकार ने बोला कि भाई हम देखो डरेंगे नहीं, उन्नीस सौ सैंतालीस से लेके अब तक कश्मीर की प्रॉब्लम को मिला के हमने सॉल्व करने की कोशिश की है। तीन सौ सत्तर के होने के बाद भी कश्मीर की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है, तो प्रॉब्लम को हम अपनी तरफ से सॉल्व करेंगे, हम डरेंगे नहीं। तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट का स्टैंड है। बाकी लोग बोल रहे हैं कि आप बातचीत करो, बातचीत से मुद्दा सुलझाओ। केंद्र की सरकार बोल रही है कि बातचीत ही तो कर रहे हैं, उन्नीस सौ पचास से अब तक क्या हुआ।
तो कुल मिला के एंड में एक ऑप्शन ये बचता है कि भाई जम्मू एंड कश्मीर की लेजिस्लेटिव असेंबली को आप रिस्टोर कर दो, एक इलेक्टेड सरकार होगी अगर कहीं ना कहीं कश्मीर के अंदर तो वो ज़्यादा अच्छी तरीके से चीज़ों को टैकल कर पाएगी। जी हाँ, बिल्कुल ज़रूरी है, भले ही कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी बनी रहे, बट अगर वहाँ पे एक इलेक्टेड गवर्नमेंट आ जाती है तो that definitely can play a thing in the right direction. फिर भाई border troubles Windsor framework, United Kingdom के प्राइम मिनिस्टर ऋषि सुनाक की यूरोपियन प्रेसिडेंट, यूरोपियन कमीशन के प्रेसिडेंट उर्सुला वॉन डर लेन से बातचीत हुई। देखिए जो नॉर्दर्न आयरलैंड है जो कि ब्रिटेन का ही हिस्सा है, ठीक है ना, नॉर्दर्न आयरलैंड पूरी तरीके से यूरोपियन यूनियन से अलग नहीं हुआ, ठीक है ना। नॉर्दर्न आयरलैंड जब प्रोटोकॉल आया, जब ब्रेग्जिट हुआ, तो ब्रेग्जिट के बाद नॉर्दर्न आयरलैंड के जो रहने वाले लोग थे वो चाहते थे कि कहीं ना कहीं यूरोपियन यूनियन के साथ वो जुड़े रहे। हालांकि नॉर्दर्न आयरलैंड के अंदर भी अलग अलग पॉलिटिकल फैक्शन है, कुछ लोग ब्रेग्जिट को सपोर्ट करते हैं, कुछ लोग ब्रेग्जिट को सपोर्ट नहीं करते। अब अभी के लिए नॉर्दर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल के थ्रू नॉर्दर्न आयरलैंड ईयू के सिंगल मार्केट का पार्ट है और ईयू के कस्टम रूल्स भी नॉर्दर्न आयरलैंड में अप्लाई होते हैं। पॉलिटिकली नॉर्दर्न आयरलैंड यूके के साथ है, लेकिन एक कस्टम बॉर्डर लग गया है नॉर्दर्न आयरलैंड और यूके के बीच में, तो यूके के जो प्रोडक्ट्स हैं, खासकर मेडिसिन हैं, वो नॉर्दर्न आयरलैंड में पहुंच नहीं पाती हैं। तो इसीलिए यहां पे साइन किया गया है एक विंडसर फ्रेमवर्क। ये विंडसर फ्रेमवर्क जो कस्टम बॉर्डर बन रहा है नॉर्दर्न आयरलैंड और यूके के बीच में, डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि दोनों एक ही कंट्री के पार्ट हैं, वो कस्टम बॉर्डर यहां पे हटेगा। प्रॉपर तरीके से जिस प्रकार से यूरोपियन यूनियन की चीजें नॉर्दर्न आयरलैंड में पहुंच पा रही हैं, उसी प्रकार से ब्रिटेन के गुड्स भी कहीं ना कहीं नॉर्दर्न आयरलैंड में पहुंच पाएंगे। इसीलिए यहां पे विंडसर फ्रेमवर्क लेके आए गए। लेकिन ये विंडसर फ्रेमवर्क ओवरऑल ब्रिटेन के ऋषि सुनाक को क्रिटिसाइज भी करा पा रहा है, क्योंकि ब्रिटेन के अंदर एक बहुत बड़ा तबका है जो कि ब्रेग्जिट को सपोर्ट करता है, और जो ब्रेग्जिट को सपोर्ट करने वाले लोग हैं वो बोलते हैं कि भाई जो नॉर्दर्न आयरलैंड का प्रोटोकॉल है ये गलत है, अगर यूके ब्रेग्जिट किया है तो नॉर्दर्न आयरलैंड भी ब्रेग्जिट का पार्ट होना चाहिए। लेकिन नॉर्दर्न आयरलैंड को यूरोपियन यूनियन के साथ सामंजस्य बैठाने के लिए यूरोपियन यूनियन के नियम कानून वहां पे लागू हो रहे हैं। तो अभी के लिए जो मांडवली हो गई थी ईयू और यूके के बीच में नॉर्दर्न आयरलैंड को लेके, नॉर्दर्न आयरलैंड को पूरी तरीके से इकोनॉमिकली ब्रिटेन के साथ मिलाने के लिए इस प्रकार के विंडसर फ्रेमवर्क अपने आप में एक मेजर रोल प्ले करेंगे। क्योंकि देखिए एनिमोसिटी बहुत है यूके और यूरोपियन यूनियन के बीच में ब्रेग्जिट के बाद। इस एनिमोसिटी को कम करने के लिए जरूरी यह है कि नॉर्दर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल अभी बना रहे, जिससे नॉर्दर्न आयरलैंड यूरोप का हिस्सा ही बना रहेगा। At the same point of time जो कस्टम बॉर्डर है नॉर्दर्न आयरलैंड और यूके के बीच का, वो भी यहां पे हटना चाहिए। पॉलिटिकल फैक्शंस की पॉलिटिकल मोटिव्स को साइड हटा के ट्रेड और इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से नॉर्दर्न आयरलैंड के लोगों की जिंदगी को स्ट्रीमलाइन करना, यह टारगेट होना चाहिए यूरोपियन यूनियन का भी, यूके का भी और सारे अलग अलग पॉलिटिकल फैक्शंस का। लेकिन जो ब्रेग्जिट के फेवर में लोग हैं, जो ब्रेग्जिट के अलग लोग हैं, जो नॉर्दर्न आयरलैंड को रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड से मिलना चाहते हैं, वो अलग अलग डिसीजंस को अपने अपने हिसाब से इंटरप्रेट करते हैं। तो अभी के लिए विंडसर एग्रीमेंट जो एक प्रैग्मेटिक कॉम्प्रोमाइज है, ये एक पॉजिटिव कॉम्प्रोमाइज है। इस पर्टिकुलर कॉम्प्रोमाइज के थ्रू नॉर्दर्न आयरलैंड के अंदर जो स्टेबिलिटी है वो बनी रहेगी।
So thank you for watching friends. आगे बढ़ने से पहले वीडियो का लाइक बटन जरूर दबा देना। I hope मैंने इस पर्टिकुलर वीडियो में आपके साथ जस्टिस किया। Have a great day, good bye.